यह जो है यह अपका एरिकानाट का नेकेड सेपलिंग्स है यह हमारा लोकेल में इसको तामूल या तामूल भी बोलता है असाम में तो यह हम अभी मतलब यह इसका पूरा जो मेचियोर फ्रूइट्स होता है एरिकानाट का वो हमने 20-25 दिन पहले यह सोयल में डाला था तो अभी उसका मतलब यह नीचे का रूट्स भी निकलाया है और 5-6 इंचे का यह पोदा भी हो गया है तो हमने अभी इसे मिट्टी से निकला है अभी पोली बैग में इसे डालेगा पोली बैग भी रेडी है उसमें मिट्टी डालकर अभी पोली बैग में यह डालने वाला होता है तो देख सकते हैं आप यह तो आपका फूर्ट में डालने से पहले यह कनफार्म करना पड़ेगा यह सीड्स यह आपका फूर्ट जो होता है यह पूरा मेचियोर हुआ कि नहीं पूरा मेचियोर सीड्स था इसलिए थे वेक इरिकनाट का अच्छा से पोधा निकला है इसका हमारा polybag भी अभी है उसमें डालने के लिए उसका भी काम चल रहा है तो हम आपको अभी हमारा नैटसरी के साइड में लेके जाएगा जहाए यह पोली बेक में डालने का काम चल रहा है कि यह देख सकते हैं अब पलीवेग में लगाने का काम चल रहा है अभी कि यह देख सकते हैं तो मेरा पली देख का जो अभी नड़ा है काम चल रहा है लेबार लोग कर रहा है अभी यह तो है आपका इस साल का न्यूली जो हमने प्लांटेशन किया है और कर रहा है अभी दो साल या तीन साल का भी पोदा हमारे पास है त्री फीट से लेके फोर फीट तक का प्लांट दो फीट का भी प्लांट है एरिकानाट का तो अगर कोई बायर्स लेना चाहे या प्लांटेशन करना चाहता है एरिकानाट का तो हमें डाइरेक कांटेक कर सकता है डेस्क्रिप झाल झाल झाल